नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king, मैं हूं सोहन शर्मा और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा chena toast sweet recipe. जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे या मेहमान आ गए घर के अंदर, झटपट कोई मिठाई बनानी है, वो भी बहुत ही शानदार, तो आप ये मिठाई बना सकते हैं। इतनी टेस्टी बनती है कि मेहमान भी पूछेंगे कि कैसे बनाई है, और इतनी बढ़िया लगती है देखने में भी कि बाजार की महंगी से महंगी मिठाई इसके आगे फीकी लगेगी। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिए और पहली बार चैनल देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन का बटन। चलिए गैस जलाए तेज आंच पे, उस पर मैंने पतीला चढ़ाया। पतीले के अंदर मैंने आधा लीटर दूध डाला है, पांच सौ एम एल दूध उबलने देना है, बॉईल आने देना है दूध के अंदर। जैसे ही दूध के अंदर बॉईल आ जाए तो आपको एक नींबू लेना है, ताजा दूध फाड़ना है आपको, पनीर नहीं लेना। कुछ लोग बोलेंगे पनीर ले लेते हो, और जैसे ही दूध उफान आ जाए तो उसके अंदर नींबू डाल देना है, एक छोटा हो तो एक, नहीं तो एक छोटी चम्मच रस डालना है, जब तक दूध फटे तब तक। दूध जैसे ही फट जाए अच्छी तरीके से आपको इस तरीके से चलाना है, गैस को थोड़ा तेज आंच पे कर लेना है और दूध में जैसे पानी अलग हो जाए और पनीर अलग हो जाए इस तरीके से, और उबाल आ जाए वापस से, तब आपको क्या करना है, इसके अंदर नॉर्मल ठंडा पानी डाल देना है। आधा लीटर पानी इसके अंदर डाल देना है और दूध को गैस से हटा लेना है और इसको एक छलनी के अंदर छान लेना है। पानी मैंने हटा दिया, इतना पनीर है देखिए, इतना छेना निकला। इसको 10 मिनट हम रख देते ताकि पानी झड़ जाएगा इसका। इसके बाद हमें चाहिए ब्रेड। ये मैंने 3 ब्रेड के स्लाइस लिए हैं, व्हाइट ब्रेड है, आप जो नॉर्मल साइज की जो ब्रेड होती है वो, इसके किनारे आपको काटने हैं, अच्छी तरीके से ब्रेड के किनारे काट लेने हैं। उसके बाद देखिए मैंने किनार काट लिए सारी ब्रेड के। उसके बाद आपको टोस्ट किस तरीके का बनाना है, इतना बड़ा रखना चाहे तो भी रख सकते हैं, और इसके चार करके वैसे बनाना चाहते हैं छोटा-छोटा तो भी आप बना सकते हैं, और इसको आप सैंडविच टाइप में भी बना सकते हैं। देखिए इस तरीके से सैंडविच टाइप में काट लीजिए। ये सैंडविच तो बड़ा हो गया, इसका इधर से एक बार और काट दीजिए ताकि छोटे-छोटे सैंडविच बन जाएंगे। तो इस तरीके से ब्रेड को आपको चाकू से कट कर लेना है। इसके बाद गैस जलाया तेज आंच पे, उसमें मैंने फ्राई पैन, फ्राई पैन के अंदर 100 ग्राम देसी घी चढ़ाया है। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल में भी कर सकते हैं। जैसे घी गर्म हो गया तो गैस को हाई मीडियम आंच पे रखना है, ओवर गर्म घी नहीं होना चाहिए। और ब्रेड के पीसेस जितने माए सीधे सीधे, एकदम ओवर नहीं डालना है ताकि टेढ़े बांके हो जाए। इनको सीधे सीधे ही फ्राई करना है आपको, सुनहरा ब्राउन होने तक आपको इसको फ्राई करना है इस तरीके से। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल में भी कर सकते हैं, लेकिन मैं रिक्वायरमेंट करूंगा कि आप देसी घी के अंदर ही करें, उससे ज्यादा बढ़िया टेस्ट आता है। तो इस तरीके से जब ब्रेड सिक जाए, हाई मीडियम हाई मीडियम आंच पे आपको इसे सेकना है। अच्छी तरीके से सुनहरे ब्राउन हो जाए ब्रेड के ये जो पीसेस है छोटे छोटे, ये इस तरीके से देखिए, ये जो ब्राउन ब्राउन हो गए हैं इनको ऐसे निकाल लेना है पहले इस तरीके से। जो भी ब्राउन हो गए हैं उनको अच्छे से जो ज्यादा ब्राउन हो रहे हैं उनको अच्छी तरीके से आपको इस तरीके से निकाल लेना है। ये हटा हटा के इस तरीके से आपको सारी ब्रेड जो है वो फ्राई करके रेडी कर लेनी है। ये एकदम क्रिस्पी होते हैं। देखिए सारी ब्रेड मैंने फ्राई कर ली है, तैयार है, बिल्कुल रेडी है। ये ब्रेड के पीसेस सारे रेडी हो गए हैं और एकदम क्रिस्पी है ये। फिर इधर मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है, गैस धीमी आंच पे जलाया है और कढ़ाई के अंदर मैं आधा कप चीनी डाल रहा हूँ। चाशनी बना रहे हैं हम, आपको तारवार देखने की जरूरत नहीं है। आधा कप के अंदर वन फोर्थ कप पानी डालना है, बस यही देखना है आपको। और इसको धीमी आंच पे चीनी को पहले मेल्ट करना है। थोड़े से केसर के दस पंद्रह केसर के धागे डाल देने ताकि चाशनी के अंदर खुशबू अच्छी आ जाए। तो धीरे धीरे धीमी धीमी आंच पे आपको इसको चाशनी, ये चीनी को मेल्ट करना है। जैसे ही चीनी मेल्ट हो जाए तो गैस को तेज आंच पे करके, और जैसे चीनी मेल्ट होगी गैस को तेज आंच पे करके उबाल ले लिया। जैसे ही उबाल आ जाए, पांच छह उबाल आ जाए चाशनी के अंदर, तो आपको गैस को बंद कर देना है। और चाशनी बिल्कुल कंप्लीट है, कुछ भी तारवार देखने की जरूरत नहीं है। बस यहाँ पे माप का ध्यान रखना। चाशनी को रख देते साइड में। और इधर ये छेना दस मिनट हो गए हैं करीब करीब, पानी झर गया है इसका। ये देखिए एक प्लेट के अंदर डाल दिया है, इसके अंदर दस पंद्रह केसर के धागे डाल दिए मैंने, थोड़े से कटिंग पिस्ता डाल दिए हैं, आधा चम्मच करीब, और एक चम्मच कटिंग बादाम डाल दिए है मैंने, और थोड़ी सी कूटी हुई इलायची डालनी है आपको, दो तीन इलायची को कूट के डाल दीजिए ताकि इससे खुशबू अच्छी आए, और अच्छे से मिला लेना है छेने को। अब कुछ लोग कहेंगे कि हम क्या पनीर से बना सकते हैं? नहीं, अगर हम पनीर से बनाएंगे तो इतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। देखिए मिक्स हो गया, अच्छे से मिक्स कर लिया है। और ये चाशनी है, आप चाहे तो चाशनी को गरम गरम खाना चाहते हैं तो चाशनी को गरम कर लीजिए, अगर आप ऐसे ही नॉर्मल खाना चाहते हैं तो आप नॉर्मल रखिए। चाशनी के अंदर ब्रेड को अच्छे से डिप करके अच्छी तरीके से चाशनी पिला लेनी है। ये जो फ्राई जो ब्रेड के टुकड़े हैं अच्छी तरीके से चाशनी पिला के इनको बाहर निकाल लेने। सारे ब्रेड के पीस आपको रेडी कर लेने हैं। थोड़ी चाशनी बच गई है। ये पांच पीस का मटेरियल है, मैंने तीन पीस का बना के दिखाया आपको, पांच ब्रेड के पीस का। फिर देखिए जो हमारे पास छेना था इसको इसके ऊपर अच्छी तरीके से लगाना है, ब्रेड के ऊपर अच्छी तरीके से छेना लगाना है और दूसरा ब्रेड का जो पीस है वो ऊपर लगा देना है। ये तो हो गया चौकोर वाला। अब मैं आपको तीन कोने वाला भी बना के अच्छी तरीके से सुंदर तरीके से लगाना है आपको छेना अच्छी तरीके से, ताकि जब कोई खाए तो अच्छा लगे। छेने के अंदर मैंने चीनी नहीं डाली क्योंकि ब्रेड के अंदर ऑलरेडी चाशनी है तो वो अपने आप मीठा हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। ये देखिए इस तरीके से ये सैंडविच वाला। तो ये जो मिठाई है ना दोस्तों, बहुत ही शानदार बनती है और बहुत ही फटाफट बनती है। जब भी आपके घर में कोई मेहमान आ गए हैं या फिर बहुत ही जल्दबाजी में कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है तो बनाइए, आपको बाजार में नहीं मिलेगी और बहुत ही टेस्टी बनती है। ऊपर से थोड़े काजू, ए, पिस्ता, बादाम वगैरह कटिंग वाले लगा दीजिए, उसको अच्छे से डेकोरेट कर दीजिए ताकि खाने वाले भी पूछे यार कैसे बनाई है। तो आप जरूर बनाना और वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और कमेंट करना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूं फिर मैं।